हाय फ्रेंड्स, कल मैंने एक वीडियो पोस्ट की थी जिसमें था कि आप जैसा चाहते हैं कि आपके पर्सन बोलें या सोचें, वैसा ही आप उनको सोचने पे मजबूर करेंगे। अपनी सोच बेसिकली आप उनको ट्रांसफ़र कर रहे हैं। उस वीडियो के कमेंट सेक्शन में साथ में WhatsApp पे भी बड़े सारे मैसेजेस आ रहे थे कि पेरेंट्स के लिए कुछ बताइए, पेरेंट्स से अप्रूवल मिले, जबकि पेरेंट्स के लिए मेडिटेशंस मेरे चैनल पे हैं जिसमें कि आप कन्विंस कर रहे हैं अपने पेरेंट्स को। लेकिन फिर भी आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को कुछ चीज़ें बता देती हूँ। अच्छा, पेरेंट्स को कन्विंस करने के मामले में सिर्फ ये नहीं है कि शादी के लिए ही अप्रूवल मैनिफेस्ट करनी है तो पेरेंट्स को कन्विंस करना है। कुछ केसेस ऐसे भी आए हैं मेरे पास जिसमें कि गर्ल्स अपने पेरेंट्स को इसलिए कन्विंस कर रहे हैं कि उनके मन चाहे कॉलेज में एडमिशन दिलवा दे, ओके, या फिर उनको बाहर जाने की अनुमति मिल जाए कि वो पढ़ें, आगे बढ़ें, उस चीज़ के लिए भी, क्योंकि इनसिक्योर रहते हैं पेरेंट्स थोड़ा सा, तो उस वजह से हामी नहीं भर रहे हैं। तो आप किन चीज़ों का इस्तेमाल करके अपने पेरेंट्स को कन्विंस कर सकते हैं? सबसे पहली बात, एक चीज़ समझ लीजिए, जिस चीज़ के लिए आप कन्विंस करने जा रहे हैं, चाहे वो आपकी शादी हो, आपकी कोई कोई किसी भी चीज़ के लिए अप्रूवल आपने लेना है, उन चीज़ों के लिए कन्विंस करने से पहले आप उनको ये जताइए ज़रूर से कि वो चीज़ आपके लिए फ़ायदेमंद है। ओके, क्यों कन्विंस नहीं होते पेरेंट्स? डेफिनेटली उनके मन में कहीं तो इनसिक्योरिटी होती है अपने बच्चों को लेके। आप जैसे ही उनको ये तसल्ली दे दोगे कि वो चीज़ें सब ठीक है आपके लिए, सब अच्छा है, तो फिर डेफिनेटली हाँ बोलेंगे। दूसरी चीज़ जो आपको उनको प्रूव करनी है या फिर उनको रियलाइज़ कराना है वो ये कि वो भी अपने बच्चों की खुशी ही चाहते हैं और आपकी जिस चीज़ में खुशी है इसी में उनकी भी खुशी होनी चाहिए या फिर है। ओके, सो ये दो चीज़ें अगर आपने उनको रियलाइज़ करा दी या फिर किसी तरह से आप उनके जहन में ले आए तो आपकी चीज़ें आप आराम से उनको कन्विंस कर लोगे, आपकी चीज़ें आराम से मैनिफेस्ट हो जाएगी। लाइक अप्रूवल मैनिफेस्ट करना है या फिर पेरेंट्स से आपको रजामंदी लेनी है, जो भी चीज़ें हैं, ठीक है ना। सो अब आते हैं कि क्या कर सकते हो आप इस चीज़ के लिए। सबसे पहला काम आप क्या करोगे, यूनिवर्स को लेटर लिखोगे। अभी मैं यहाँ पे यूनिवर्स को क्यों बोल रही हूँ, क्योंकि अगर सी जब हम पैदा होते हैं उस टाइम पे हमें कुछ भी नहीं पता होता, तो हमारे लिए यूनिवर्स तो हमारे पेरेंट्स हो जाते हैं, राइट। और आप अगर किसी चीज़ की अप्रूवल, किसी चीज़ के लिए रजामंदी मांग रहे हो तो ऑब्वियसली अगर उन्होंने हाँ बोल दिया तो आपकी विशेज़ मैनिफेस्ट हो जाएंगी, ठीक है। सो आप यूनिवर्स को लेटर लिखेंगे अपने पेरेंट्स के लिए कि आपके पेरेंट्स बहुत सॉफ्ट हार्टेड हैं, उनकी कुछ तारीफ़ें, उनकी कुछ क्वालिटीज़ को लिखते हुए ऐसा कुछ वाइब्रेट करो, वो आपकी खुशी में खुश हैं, प्रेजेंट टेंस में लिखो, ओके। वो लिख के अपने पेरेंट्स की तरफ से यूनिवर्स को भेजो, यूनिवर्स में वाइब जाने दो, वही वाइब वापस रिफ्लेक्ट होगी आपके पेरेंट्स के पास और उनको वैसा ही सोचने पे मजबूर करेगी।
बहुत ईजी है। ओके, किस कलर के पेन से लिखोगे? रेड एंड ब्लू में से कोई सा भी इस्तेमाल करो। रात में लिख करके अपने सिरहाने रखो, रख के सो। सुबह उठ के आप चाहो तो डिस्पोज कर सकते हो, नहीं तो संभाल के रखो जब तक पेरेंट्स नहीं मान जाते हैं। रोज़ाना पढ़ सकते हो इस लेटर को। हम्म? इसके बाद जो सबसे इफ़ेक्टिव टेक्निक है वो है विस्पर मेथड। आप विस्पर के थ्रू अपने पेरेंट्स को अपनी बात बोल सकते हैं, जो जब आप फिज़िकली बोलने जा रहे हैं तो या तो फिर उनकी तरफ से गुस्सा मिल रहा है आपको या फिर ना मिल रहा है सुनने के लिए, ठीक है। तो विस्पर करना शुरू कीजिए और विस्पर बहुत पावरफुल है, बहुत पावरफुल टेक्निक है। विस्पर मेथड की एक मेडिटेशन भी अवेलेबल है मेरे चैनल पे। तो सिंपल है, आप आराम से आंखें बंद करके एक जगह बैठ जाइए या लेटे हुए में भी ना आंखें बंद करो, पहले तो खुद को स्टेबल करो। विस्पर करने जा रहे हो, आपके अपने थॉट सेटल डाउन होने चाहिए। मन में हज़ार बातें चल रही हैं और विस्पर करने जाओगे कैसे होगा, ठीक है। तो खुद को शांत कर लो एक बार, ब्रीद इन ब्रीद आउट कर लो, थोड़ा रिलैक्स करो, थोड़ा शांत करो अपने आप को, मेडिटेट करो अगर नहीं कर पा रहे हो बिल्कुल भी शांत हो, ठीक है। इसके बाद फिर आंखें बंद करके अपने पेरेंट्स को देखो, एक एक करके देखो, एक पेरेंट को पहले देखो, फिर उनके पास जाओ, धीरे से उनके कान में आप अपनी बात को विस्पर करते हुए बोलो। ओके, सो ये सारा चीज़, सारी जो भी ये चीज़ें हो रही हैं ये सारा आपके विजुअलाइजेशन में होगा। आप सोच रहे हो ऐसा आंखें बंद करके और वो सीन आप क्रिएट करोगे कि आप उनके पास जा रहे हो, उनके कान में अपनी बात बोल रहे हो, उन्हें कन्विंस कर रहे हो। कन्विंस हमेशा प्यार से किया जाता है, धमकी दे के नहीं, गुस्से में नहीं, तो इस बात का ध्यान रखें आप लोग। ओके, कोई भी नेगेटिव वाइब नहीं, बिल्कुल भी नहीं। ओके, सो कन्विंस करने का मेथड। इसके अलावा आप अपने पेरेंट्स को पानी अफर्म करके दीजिए प्लीज़, अगर आप उनके पास रहते हैं तो। अगर नहीं रहते हैं तो उनकी फ़ोटो में देख करके उनको लव वाइब्रेशन ज़रूर भेजें, ताकि उनके दिल में भी आपके लिए वही प्यार, वही ममता जागे, जिसके हाथों से मजबूर होके हर पेरेंट अपने बच्चों के की खुशी के लिए काम करते हैं। फिर वो समाज, परिवार, रिश्तेदार, नाते, ये सब चीज़ें बिल्कुल भी नहीं देखते, ठीक है। एंड फिर वो डेफिनेटली आपकी बातें एटलीस्ट सुनेंगे, कंसिडर करेंगे। ओके, इसके अलावा यस, अगर स्क्रिप्टिंग में बोलूँ तो आप लोग क्या कर सकते हो, एक एक नोट लिख लो अपने पेरेंट्स से रिलेटेड, उनका नाम लिख करके प्रेजेंट टेंस में। जैसे मेरे पेरेंट, मेरे अगर आप उनका अब सपोज आप अपने फादर के लिए कर रहे हैं तो आप लिखिए, आप आप पापा, पिताजी जैसे भी डिनोट करते हैं वैसे, ठीक है, कि आप मुझसे बहुत प्यार करते हैं। ओके, अपने आप को भी ये जताइए कि आप उनके बहुत लाडले हैं, बहुत क्लोज़ हैं, क्योंकि आप आधे से ज़्यादा टाइम मैंने देखा है बच्चों को या तो फिर ऐसा रहता है कि मेरे पेरेंट्स पर बहुत पार्शल हैं, ओके, अगर तीन चार भाई बहन हैं या दो भी हैं तो भी कि मुझे कम करते हैं उसे ज़्यादा करते हैं। पहले तो इस धारणा को अपने मन से ख़त्म करो। अगर कुछ मैनिफेस्ट करना चाह रहे हो, मन में अगर कहीं पे भी इस तरह की भावना रखोगे कि वो मुझसे कम करते हैं ज़्यादा करते हैं, तो असल में आप वाइब्रेट वैसा ही कर रहे हो। वो आपसे कितना प्यार करते हैं नहीं करते हैं, एस्टिमेट लगाना ही क्यों है, मत लगाओ, ठीक है। जिस टाइम पे आप उनकी रजामंदी या उनका प्यार पाना चाह रहे हो, उस टाइम पे मन में सिर्फ ये रखो कि मैं बहुत अच्छा बच्चा हूँ और वो मुझसे बहुत प्यार करते हैं, राइट। ये थॉट मन में रख के आप वाइब्रेट करके देखो कितनी आसानी से आप मैनिफेस्ट कर पाओगे। ओके, सो ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं, ये कर सकते हैं आप। साथ में खुद को भी सेल्फ लव में हाई रखेंगे। अपने पेरेंट्स अगर पास में हैं तो उस दौरान आप थोड़ा अपने आप को ऐसा भी दिखाइए कि आप बहुत ओबीडियंट हैं, बहुत सिंसियर हैं उनकी बातों में, उनके साथ उनकी बात मानते हैं। कई बारी आप लोगों को अपना गुड बिहेवियर जब शो करते हो तो भी पेरेंट्स के मन में आपके लिए दया भावना आती है, प्रेम जागता है। जहाँ बच्चे बहुत रिजिड हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा बच्चे मतलब हम बड़े भी, राइट। अगर अपने पेरेंट्स के सामने मान लीजिए आप शादी का अप्रूवल लेने जा रहे हैं और वहाँ पे आप उनको एक तरह से बिल्कुल बोल दें कि नहीं हमें तो करना ही उसी से है, आप हाँ बोलते हैं तो, नहीं बोलते हैं तो भी, तो ये उनको ऐसा लगता है कि आप उनके साथ एक तरह से बिल्कुल ऐसे जैसे युद्ध लड़ने के लिए तैयार हो, राइट। वैसे मत बनो, थोड़ा सॉफ्ट बनो, थोड़ा सा टाइम दो। अगर पेरेंट्स बहुत रिजिड हैं तो प्लीज़ आप यूनिवर्स पे और डिवाइन एनर्जी एनर्जीज़ की हेल्प लीजिए, जो कि उनको अपने आप मोटिवेट करेंगे और वो धीरे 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 ढलेंगे, डेफिनेटली ढलेंगे। लेकिन एकदम से पैनिक मत करिए कि ना बोल रहे हैं, मान ही नहीं रहे हैं और ये बोल रहे हैं वो बोल रहे हैं। थोड़ा टाइम दो उनको सोचने का। बिगनिंग में, शुरुआत में हर कोई थोड़ा इसी तरह से रफ़ हो जाता है, पेरेंट्स हो जाते हैं रफ़, लेकिन आप जैसे ही टाइम दोगे थोड़ा सपल आप हो जाओगे, धीरे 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 वो भी मेल्ट डाउन होंगे, डेफिनेटली होंगे, राइट। और जहाँ पे थोड़ी ज़्यादा रिजिडिटी है, जहाँ पे बहुत ज़्यादा रिजिड हैं पेरेंट्स, वहाँ पे आप हेल्प लीजिए डिवाइन पावर्स की, डिवाइन के हाथों में सौंपिए अपनी चीज़ों को एंड उनको हेल्प करने दीजिए, उनको इंटरवीन करने दीजिए, ठीक है। तब तक आप अच्छे बनिए, आप अपने सेल्फ लव में हाई होइए, खुद से प्यार करें, खुद को रेस करें, अपनी वाइब्रेशंस को हाई करें ताकि अट्रैक्ट कर पाओ आप हर चीज़ को। Okay, so that's all. Thank you so much and God bless you.